अब अब आपकी इंग्लिश क्रामर में चैप्टर शिक्स जो की आर्टिकल्स है उसको समझेंगे और उसे साथ-साथ फिल भी करेंगे तो आर्टिकल्स आप इन पहले सबसे पहले जो आपको यह पिक्चर्स दी गई है इन पिक्चर्स को ध्यान से देखें और पढ़ें अब यहां पर जो हाइलाइटिट वर्ड है वो हा अ तो मैंने एक खुत्य को गेट के पास बैटे हुए देखा डिस इंजल ओप ट्रेन यह आप पर हाइलाइटिट ए तो यह एक पर इंजल है दो ताज महली जाए प्यूटिफुल मॉनुमेंट्स दो यहां पर हाइलाइटिड है ताज महले एक सुन्दर मॉनुमेंट है तो चिल्टन यह आपर जो हाइलाइटीड वर्ड्स यानि की ए एन और दा तो यह एन और दा यह सब क्या कहलाते हैं तो यह आपकी डेफिनेशन्स है जो आपकी कोपी में नोट दाउन करनी है एन ता आरकार्ड आर्टिकल्स ठीक है अब इसका यूज क्या होता है यूज ओफ ए एंड और एंड एंड आरकार्ड इंडेफिनेट आर्टिकल्स because they don't point out any particular person or things जो A और N है चिल्रन यह दोनों अनिश्चित आर्टिकल्स हैं क्योंकि यह हमें definite नहीं होता कि इसका यूज किसके साथ होना है मतलब कहां पर किस A की चीज के साथ इसका यूज होना है क्योंकि दोनों ही बच्चों यह singular के साथ यूज किये जाते हैं अब A और N दोनों ही singular के साथ use किये जाते है तो हमें कैसे पता चलेगा कि हमें कहाँ पर A का use करना है और कहाँ पर हमें N का use करना है तो चिल्डरन देखेंगे A is used, A का use कहां किया जाता है before a word beginning with the consonant यानि कि जो हमारे शब्द consonant से start होते हैं और वो singular होते हैं वहाँ पर हम A का use करते हैं पर ये confirm नहीं है कि सारे consonants जो शुरू होंगे वो सारे ही अगर singular है तो सबके साथ ही हम A का use करेंगे हम उसके sounding words पर भी जाएंगे ठीक हैं, sounding words जैसे before a word beginning with the consonant sound यानि कि जो consonant sound के साथ शुरू होते हैं उनके साथ भी हम A का use करते हैं पर एक्जामपल A university और A one rupee note चिल्डरन आप देखेंगे जैसे कि हमारे वोबल होते हैं आप जानते होंगे हमारे वोबल 5 होते हैं इंग्लीश में कों से A, E, I, O, O, U यह हमारे 5 वोबल होते हैं ठीक हैं? और जो हमारे consonant होते हैं children जो हमारे consonant होते हैं, consonant कों से होते हैं? A, E, I, O, U को छोड़कर बाकी के सब हमारे क्या होते है बच्चो consonant होते है English consonant होते है A, E, I, O, U को छोड़कर जैसे की हमारा G K ठीक है L, M जितने भी हमारे सब हैं यह consonant है in English बड़ यदि हम sounding word पर जाहें ठीक है sounding word का मतलब यह नहीं है कि आपके जो words A, E, I, O U से शुरू हो रहे हैं यह आपके vowel words है अब आप देखेंगे A से apple यानि कि तो हमारा आपकी आवास तो A से ही है ठीक है इसके साथ साथ अगर हम हिंद्री इंदी के vowel पर जाहें इंदी के vowel हमारे चिल्डरन कौन से होते है A, A E, E O, O A, I ठीक है O, O तो चिल्डरन आप यह चीज़ देखेंगे कि इंग्लीश में जो words singular है और वो starting का word बोलने में A, E, O, A, O की sound में आता है तो बच्चों वो सारे words हमारे किस vowel से उसके साथ हम किसका यूज़ करेंगे उनके साथ हम N का यूज़ करेंगे चाहे वो word हमारा English में consonant हो लेकिन यदि उसका sound हमारा A, E, O, A, O में आता है तो चिल्डन हम भापर हम N का यूज़ करेंगे जैसे कि मैं आपको बताओं देखेंगे आपको यहाँ पर भी दिया गया है कि A, University अब आप देखेंगे यहाँ पर University अगर हम इसे हिंदी में लिखें University ठीक है अगर हम English में देखें तो U हमारा वोवल है ठीक है अगर हम हिंदी के sound अगर इसके sound word पर जाएं तो U यहने कि या बन रहा है या कोई वोवल नहीं होता A, E, O, O, U की आवाज आ रही है कोई नहीं आ रही न तो यह बच्चो हमारा consonant माना जाएगा तो हम इसके साथ किसका use करेंगे बच्चो A का use करेंगे इसलिए हम इस पर ध्यान नहीं देंगे कि यह use से शुरू हो रहा है हम उसके sound पर ध्यान देंगे इसी तरह हमारा यहाँ पर वन रुपी नोट है तो वन वन बोलने पर वो वो आ रहा है वो हमारा क्या है चिल्डरन consonant है U, U की आवाज नहीं आ रही यहाँ पर तो इसलिए यहाँ पर चिल्डरन हमने एका use किया है तो हमेशा ध्यान रखना है हमें इनके sounding word पर जाना है sounding word यहाँ जदी हमारा U, O होगा तभी हमें उसमें N का use करना है similar things में otherwise हमें U का use करना है and before a word beginning with a vowel यानिकी vowel से start होता है वो शब्द जैसे के ice cream apple, ox before a word beginning with a vowel sound bubble sound से use हो देखो, अब आप यहाँ पर देखेंगे children यहाँ पर अगर पढ़ें तो H, O, N, E, S, T starting किसे है H से है लेकिन बच्चों जब हम इसको बोलते है तो H बच्चो silent में चला जाता है और यह बोला जाता है O, N, S तो O की आवाज आई इसलिए children हमने यहाँ पर इसमें N का यूज किया है आप इससे फरिशान ना हों कि यहाँ पर तो H लगा हुआ है तो N का यूज क्यों हुआ H बच्चों यहाँ पर silent है इसी तरह आपका N, R R, H, O, U, R ठीक है H से शुरू जुरूर है लेकिन आची आप पर silent होता है बोला जाता है और N, R ठीक है इस दिया पर हमने N का यूज किया है आपको A और N का फरिशान जो है पता चला चल गया होगा अब हम चलते हैं दा बच्चों एक definite आटिकल है यानि कि हमें पता है निस्चित एक आटिकल है जो नेमिंग वर्ट्स जानी कि जो हमारे कोज इट इस उस्ट वैन वी स्पीक ओफ सम पर्टिकुलर थिंग्स और पर्संट कि इस खंट इस का यूज सम्म पर्टिकुल फि τे Κ से сाहे पस्ट निक्स की आ जाता है कि अनि कि कि सी मांटेंस के यह नंता है उनके साथ में जूड करते हैं रीवर्स के नेम के साथ चिल्डरन यूज किया जाता है जो हमारे famous monuments होते हैं उनके साथ दख का यूज करते हैं certain books and newspaper नेम होते हैं उनके साथ हम यूज करते हैं things that only one of their kind यानि कि वो चीजे जिनके जिनके जैसा कोई नहीं है यानि कि वो सिर्फ एकी चीजे है उसके जैसी कोई और चीज ना हो वहाँ पर भी हम दख का यूज करते हैं girls and bear यानि कि जैसे हमारे person girl the person girl आगे हमारे the person boy इनके साथ हम दख का यूज करते हैं यानि कि हमारे निश्चित होते हैं इनिश्चित चीजों के साथ ही इनका यूज किया होता है आई हो आपको समझ में आया होगा तो आपको copy में children क्या-क्या उतारना है आपको copy में जो बच्चों काम करना है एक तो इसके definition और इसका A का use कहा होता है N का use कहा होता है ठीक है उसके बाद हमारा जो यह जुद्धा है यह सारा हमें जो है अभी में no-down करना है यहां से यहां तर के लिए अब हम चलते हैं बच्चों इसकी exercise की तरह अब इसकी exercise क्या है बच्चों first है हमारा insert articles where necessary and write these sentences यानि की हमें आर्टिकल का यूज करना है जापे हमें need है और इस sentences को दुबारा लिखना है फर्स्ट आपका किया हुआ है second पे चलेंगे गंगा is sacred river गंगा क्योंकि rivers का नाम है और हमें बताया गया है कि नदियों के नाम से पहले हम the का use करते है क्योंकि गंगा जैसी कोई और नदि नहीं है तो दुबारा गंगा is a secret river फिर camel is ship of desert the camel is the ship of the desert camel जैसा कोई और the camel is the ship of the desert ठीक है camel जैसा कोई और हमारा जो है जीव नहीं है जो किश जहाज है कहा जाता है उसको फिर हमारा है blue whale is the largest animal ठीक है तो blue whale हमारी कैसी है the blue whale is the blue whale हमारी कैसी है largest animal फिर हमारा जाता है draw the map of India draw the map of India क्योंकि इंडिया के map जैसा कोई और map नहीं है Rajasthan is border state Rajasthan is the border state फिर हमारा जाता है the sun makes the snow apple दा की apple day keeps दोक्टर अवे apple एपल एक यावाज आ रही है तो apple a day keeps the doctor अवे इसी तरह हमें इसमें ए ए एन और दा का यूज करना है बच्चों वुड्यू लाइक बनाना फो लंच दा जैब्रा है आपर जैब्रा जाती के बारे में बताया गया है इसलिए बच्चों हमने दा जैब्रा का यूज किया है नेक्स करेंगे एक डैश एस्कीमो लीव इन डैश पिगलो यहां पर भी आपको दा एस्कीमो लीव इन दा पिगलो यानि की जाती के बारे में बताया गया है यह बारे में बताया गया है कीरन बोट एन अंब्रेला और की आवाज आ रही है फ्रोंदा सुपर्मार्किट कि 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 का बुक का बुक से शुरू कंसनेंट है तो ओ इसी तरह इशान वास नोन टूबी डैश कोनेस्ट मैनिया पर आप देखेंगे अच्छी से शुरू है लेकिन इसकी साउंडिंग वर्ड ओ आ रही है तो हमने यहां पर रहन का यूज किया यहां लोटस टेंपल दा लोटस टेंपल लुक्स बीटिफूल ऑन दा मून लाइट ठीक है दा चिल्टन सेट एट सेट देएड सीन एन एल्फ ठीक है इस तरह बच्चों हमने यह आर्ट लेकि बवे इनाइज